हेलो गाइस, हमारे यहाँ पर पड़े हैं ओले और ओले पड़ते ही मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है। तो ठंडे मौसम में सबसे पहले खाने की जो चीज़ याद आती है वो होते हैं pakode. तो मैंने यहाँ पे बनाना स्टार्ट कर दिया है। आलू और pyazz ke pakode बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने प्याज यहाँ पर कट कर लिए हैं और अब इन्हें एक बर्तन में रख लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आलू कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर छोटे साइज़ के आलू लिए हैं क्योंकि छोटे साइज़ के आलू से pakode अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे आलू छील लिए हैं। उसके बाद इन्हें कट कर लेंगे। तो अब ये आलू हम कट कर लेंगे। आलू को कट करने के बाद इन सब आलूओं को हम पानी में डालेंगे ताकि ये काले ना पड़े। तो यहाँ पर पानी लिया है और पानी में सारे डालकर रख देंगे। उसके बाद हमारे आलू और प्याज बिल्कुल कट कर तैयार हैं। अब हम यहाँ पर बैटर बनाएंगे पकौड़ों का। तो यहाँ पर दो कटोरी बेसन लिया है। उसके बाद पकौड़ों को सुपर क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पर हम डालेंगे डेढ़ चम्मच चावल का आटा। तो उसके बाद हम इसमें मसाले नहीं डालेंगे, पहले हम इसका बैटर बनाएंगे। तो बैटर जो है इसका थोड़ा सा थिक ही रहता है क्योंकि थिक बैटर के अच्छे pakode बनते हैं, क्योंकि प्याज और आलू के ऊपर एक थिक सी लेयर होती है pakode बेसन की, तभी वो pakode अच्छे लगते हैं। तो अब इसमें डालेंगे नमक, red chilli powder, coriander powder, garam masala और अब इसमें थोड़ी सी हींग डाल देते हैं और अब यहाँ पर हरी मिर्च डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा बैटर जो है बिल्कुल तैयार है। अब यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था और फटाफट से मीडियम फ्लेम पर सभी पकौड़ों को हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर pakode जो है क्रिस्पी तभी बनेंगे जब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो अब ये जो हमारे pakode अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और ये देखिए इनका कलर कितना अच्छा आया है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बने हैं। तो सारे हमारे pakode जो बनकर तैयार हो चुके हैं। अब इन्हें सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इमली की चटनी और ग्रीन सॉस ली है, ग्रीन चटनी बनाई नहीं थी। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये हमारे Super crispy pakode बनकर तैयार हैं।